इस कहानी से आपको पता चलेगा कि अधूरे प्यार में तड़पना कैसा होता है। अगर आप सिंगल हो तो इसे जरूर देखना और इस दर्द को महसूस ना कर पाए तो समझने का कोशिश जरूर करना। मूवी के स्टार्टिंग में हमें तो बच्चों को दिखाया जाता है। चेरी ब्लॉसम के पंखुड़ियाँ गिर रहे होते हैं। इन पंखुड़ियों का स्पीड 5 Centimeters per second है। वो बच्ची ट्रेन लाइन क्रॉस करके उस तरफ जाती है और उस लड़के को कहती है, तकाकी मैं तुम्हें वादा करती हूँ कि हम अगले साल चेरी ब्लॉसम एक साथ देखेंगे। तकाकी इस लड़की यानी अकारी से फोर्थ ग्रेड में मिला था। उनके एलिमेंट्री स्कूल में पढ़ते वक्त ये दोनों ही स्कूल में नए थे और दोनों को ही अपने पेरेंट्स के काम की वजह से यहाँ आना पड़ा था। इसलिए दोनों दूसरे स्टूडेंट्स के साथ ऑकवर्ड थे, क्योंकि दोनों के हालात एक जैसे थे। दोनों करीबी दोस्त बन गए। तकाकी अकारी को बताता है कि वो बड़े होकर एक कॉस्मोनॉट बनना चाहता है और अकारी उसे इनकरेज करती है। उनके ज़्यादा क्लोज होने की वजह से क्लास के स्टूडेंट्स उन्हें कपल समझते हैं। फिर भी तकाकी हर सिचुएशन में अकारी का साथ देता है। दोनों फैसला करते हैं कि एलिमेंट्री स्कूल के बाद यानी हाई स्कूल में वो एक ही स्कूल में पढ़ेंगे। पर अकारी को पता चलता है कि उसकी फैमिली दूसरे शहर में शिफ्ट होने वाली है। वो ये बात तकाकी को फोन करके बताती है। वो कुछ नहीं कर सकती थी सिवाय इस सच्चाई को एक्सेप्ट करने की। तकाकी उसे सही से गुड बाय भी नहीं बोल पाया। दोनों एक दूसरे से कांटेक्ट बनाए रखने के लिए बीच बीच में लेटर्स लिखते हैं। उस वक्त बच्चों के पास सेलफोन नहीं होता था तो लेटर्स लिखना ही एक लौता ऑप्शन था। पर समय बीतने के साथ दोनों का एक दूसरे को लेटर लिखना कम होता गया। तकाकी के पेरेंट्स उसे बताते हैं कि वो लोग तानेगाशिमा में शिफ्ट हो रहे हैं, जो अकारी के होम टाउन योफुने से बहुत दूर है। तब तकाकी डिसाइड करता है कि वो अकारी से मिलने जाएगा, चाहे कुछ भी हो। वो अकारी को एक लेटर लिखता है कि वो उसे मिलने आ रहा है और ट्रेन के जरिए उस तक जाने का प्लान बनाता है। उस दिन तकाकी रेलवे स्टेशन में पहुंचता है, पर बर्फ गिरने की वजह से ट्रेन कुछ मिनट लेट हो जाती है। तकाकी टेंशन में आ जाता है क्योंकि उसने अकारी को सात बजे मिलने को कहा था, पर अब वो ट्रेन की वजह से लेट हो जाएगा। ट्रेन में वो उस लेटर को देखता है जो उसने अकारी के लिए लिखा था, ताकि इस लेटर के जरिए वो अकारी को अपना फीलिंग्स बता सके। पर एक स्टेशन में हवा के तेज झोंके के कारण उसका वो लेटर उड़ जाता है और तकाकी बहुत दुखी हो जाता है। बर्फ की वजह से ट्रेन स्टेशन में रुक रुक कर चल रही थी, इसलिए तकाकी बहुत देरी से अकारी के पास पहुंचता है। तकाकी को देखकर अकारी खुशी के मारे रोने लगती है। वो उसके लिए खाना बना के लाई थी। दोनों मजे से खाना खाते हैं। फिर वो दोनों एक चेरी ब्लॉसम पेड़ के सामने किस करते हैं। तकाकी बहुत खुश था, साथ ही वो दुखी भी था कि वो फिर से अकारी से दूर हो जाएगा। पास के एक याट में दोनों सो जाते हैं और सुबह होते ही तकाकी अपने होम टाउन जाने के लिए ट्रेन में चला जाता है। नए शहर में शिफ्ट होने के बाद तकाकी हाई स्कूल की पढ़ाई के लिए नए स्कूल में आता है। तकाकी को देखते ही कनाई नाम की एक लड़की उसे मन ही मन पसंद करने लगती है।
पर तकाकी को अपनी फीलिंग्स कंफेस करने का हिम्मत उसमें नहीं थी। वो सिर्फ छुप छुप कर उसे देखती है। तकाकी स्कूल के बाद तीरंदाजी का प्रैक्टिस करता है। कनाई उसके साथ बातचीत करने का कोशिश करती है। वो उसके लिए वेट करती है ताकि दोनों एक साथ घर जा सके। तकाकी कनाई से बातें करता है क्योंकि उसे कनाई एक अच्छी लड़की लगती है, पर तकाकी को पता नहीं है कि कनाई के मन में उसके लिए रोमांटिक फीलिंग्स है। वो उसे सिर्फ एक अच्छी दोस्त की तरह ट्रीट करता है। कनाई नोटिस करती है कि तकाकी हमेशा किसी को ईमेल्स लिखता है। वो सोचती है काश कि वो मुझे ऐसे ही ईमेल्स लिखता, पर बाद में हमें पता चलता है कि तकाकी किसी को भी ये ईमेल्स भेज नहीं रहा था। वो बस टाइप करके अपना फीलिंग्स लिखता है और उसे डिलीट कर देता है, क्योंकि अब अकारी और तकाकी एक दूसरे को लेटर्स नहीं लिखते हैं। दोनों ने एक दूसरे से कांटेक्ट बंद कर दिया है। शायद अकारी मूव ऑन कर चुकी है, पर तकाकी उसे अभी तक भुला नहीं पाया है। उसके मन में अभी भी अकारी के लिए कुछ फीलिंग्स है। वो बार बार उसके बारे में ही सपना देखता है। कनाई थोड़ी कॉन्फिडेंट होके तकाकी को कन्फेस करने का डिसाइड करती है, पर वो एक शर्मीली लड़की थी। बहुत कोशिश करने के बाद भी वो कन्फेस नहीं कर पाती है और इसीलिए वो रोने लगती है। तकाकी उससे पूछता है कि वो क्यों रो रही है। उसी वक्त वहाँ एक रॉकेट जाती है तो दोनों की नजर उसके ऊपर होता है। कनाई चुप हो जाती है। फिर तकाकी उसे घर छोड़कर चला जाता है। अपने फीलिंग्स को कन्फेस करने में फेल होने के बाद कनाई समझ पाती है कि तकाकी कभी उसे उस नजर से देख ही नहीं रहा था। वो उन सितारों की दुनिया में खोया रहता था, पर कनाई उसे भूल नहीं सकती थी। वो डिसाइड करती है कि वो तकाकी को अपनी फीलिंग्स नहीं बताएगी, पर वो उसे प्यार करना भी कभी नहीं छोड़ेगी। वो हमेशा उसे याद करती रहेगी। इसके बाद हमें डायरेक्टली 2008 का सीन दिखाया जाता है। तकाकी टोक्यो में एक प्रोग्रामर बन चुका है और अकारी किसी दूसरे आदमी से शादी करने का तैयारी कर रही है। तकाकी अभी भी अकारी के लिए तरस रहा है। वर्तमान उसकी जो गर्लफ्रेंड है वो उसे कॉल करती है, पर तकाकी कॉल रिसीव नहीं करता है और उन दोनों की तीन साल की रिलेशनशिप खत्म हो जाती है। अकारी की याद में तकाकी डिप्रेस हो चुका था। मानो वो जिंदगी जीने के बजाय जिंदगी को सिर्फ काट रहा है। वो अपना जॉब छोड़कर फ्रीलांसिंग का काम करता है। इधर अकारी अपना लेटर बॉक्स खोलकर उस लेटर को देखती है जो उसने तकाकी को देने के लिए लिखी थी, पर वो उसे ये दे नहीं पाई थी। वो उन पलों को याद करके खुश होती है। तकाकी एक कन्वीनियंस स्टोर में रॉकेट के बारे में एक मैगजीन पढ़ता है। फिर वो और अकारी एक सपने में खो जाते हैं जहां दोनों एक साथ हैं और इस सपने में दोनों पंद्रह साल के थे।
एक दिन तकाकी और अकारी उस ट्रेन लाइन को क्रॉस करते हैं जहां वो बचपन में एक साथ चल रहे थे, पर अभी दोनों एक दूसरे को पहचान नहीं पाते हैं, सिर्फ महसूस कर पाते हैं। क्रॉस करने के बाद दोनों एक दूसरे को देखने के लिए मुड़ते हैं, लेकिन उनके बीच ट्रेन आ जाती है। तकाकी ट्रेन के जाने का इंतजार करता है और आखिर में देखता है कि अकारी वहां से जा चुकी है। कुछ समय बाद वो स्माइल करता है और वहां से चला जाता है और चेरी ब्लॉसम के पंखुड़ियां गिर रहे होते हैं। यहीं पर यह एनिमे खत्म हुआ। जैसे तकाकी अधूरे प्यार में तड़प रहा था, वैसे कनाई भी अधूरे प्यार में तड़प रही थी और अकारी भी काफी हद तक तकाकी को भुला नहीं पाई थी। अगर आप किसी इंसान से प्यार करते हो तो आप उसे अपने पास देखना चाहते हो, उसके दूर होने से आपको दर्द होता है और यही चीज हमें हमारी जिंदगी को खुशी से जीने नहीं देती। बात कड़वी है पर सच है।